हेलो दोस्तों, मैं संदीप आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। मैं आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे और मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे। जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं, कर दिखाओ कुछ ऐसा कि पूरी दुनिया करना चाहे आपके जैसा। तो लेक्चर का शुरुआत करते हैं दो लाइंस के साथ। अगर हमें लिखना आता, अगर हमें लिखना आता तो तेरी तारीफ बेशुमार लिखते, और अगर हम शायर होते, और अगर हम शायर होते तो तेरी हुस्न पर पूरी किताब लिखते। तो दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में एक telegram group का लिंक दिया गया है, आप इस ग्रुप में ऐड हो सकते हैं। आज के इस लेक्चर में हम लोग kurmali practice set part 2 करने वाले हैं। इसमें टोटल 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन किया गया है। आप कमेंट करके बता सकते हैं आपके टोटल कितने क्वेश्चन करेक्ट हुए, पूरे ईमानदारी के साथ। तो चलिए लेक्चर शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, भगवा पिंधाक तोरो कविताटा महान काके काड़े बिंधे कथा कहल गेल आहे, यानी कि भगवा पिंधाक तोरो कविता में जो है किसको तीर से भेद देने की बात कही गई है। ऑप्शन ए सताइवा के, ऑप्शन बी डाकैत के, ऑप्शन सी चासा के या ऑप्शन डी व्यापारी के। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सताइवा के। भगवा पिंधाक तोरो कविता में जो है जो शोषण करने वाले हैं उनके विरुद्ध जो है तीर से भेद देने की बात कही गई है। क्वेश्चन नंबर 2, लेल्हा गुनिनेक कौन भेद है, यानी कि लेल्हा जो है किस प्रकार का विशेषण है। ऑप्शन ए जोखानवाची, ऑप्शन बी अवजी आंगाबाची, ऑप्शन सी आंगाक गुनी या ऑप्शन डी गनानबाची। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आंगाक गुनी। आंगाक गुनी यानी कि गुणवाचक विशेषण। क्वेश्चन नंबर थर्ड, बाण्या सियाल के मारे लाए पुइतु किना लेके बाहरात रहे, यानी कि बाण्या सियाल को मारने के लिए पुइतु जो है क्या लेके बाहर निकला। ऑप्शन ए टांगा, ऑप्शन बी सिमेरेक डांग, ऑप्शन सी पोयना या ऑप्शन डी ठेंगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सिमेरेक डांग। क्वेश्चन नंबर 4, इचिक मिचिक बेलपात बाड़िए आहेक नीम गाछ नीम झरझर कोरे खाकड़ानो कुचिया इटा किना गीत है। तो आपको बताना है ये गीत कौन सा है। ऑप्शन ए खेल गीत, ऑप्शन बी उधवा गीत, ऑप्शन सी छुआ बुला गीत या ऑप्शन डी ढब गीत। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए खेल गीत। ये जो है एक प्रकार का खेल गीत है। क्वेश्चन नंबर 5, साधन लोक कथा के कौन खंदाए राखल जाए पारी, यानी कि साधन नामक लोक कथा को जो है कौन से खंड में रखा जा सकता है। ऑप्शन ए हास्य व्यंग, ऑप्शन बी क्रमबद्ध कथा, ऑप्शन सी अलौकिक कथा या ऑप्शन डी सामाजिक कथा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अलौकिक कथा। साधन लोक कथा को जो है अलौकिक लोक कथा के खंड में रखा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 6, दिशा कहनी कांदा के कने बचावल रहे, यानी कि दिशा कहानी में जो है कांदा को किन्होंने बचाया? ऑप्शन ए बुधवाई, ऑप्शन बी जाहिर माई, ऑप्शन सी गोरा साहेब या ऑप्शन डी फुफुई। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गोरा साहेब। दिशा कहानी में जो है कान्ना को गोरा साहब ने बचाया। क्वेश्चन नंबर 7, गहना गुड़िया मौके जा दे के इजरो गाते काली ना लगावे, बांछा कहनी कौन पात्रा ई कथाटा कहल आहे, यानी कि ये वाक्य जो है बांछा कहानी के अनुसार कौन से पात्र ने कहा? ऑप्शन ए फागू काका, ऑप्शन बी मंगला साव, ऑप्शन सी सवना महतो या ऑप्शन डी कांदना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सवना महतो। ये वाक्य जो है सवना महतो जी ने कहा। तो दोस्तों इसी प्रकार के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन आपके जो है Kurmali test series में किया गया है, जो कि हम लोग 1 जुलाई से स्टार्ट कर रहे हैं। टेस्ट सीरीज से रिलेटेड लेक्चर मैंने यूट्यूब में अपलोड कर दिया है, वहाँ जो है टेस्ट सीरीज का सारे डिटेल्स अवेलेबल हैं, तो आप वो लेक्चर देख सकते हैं। इसमें आपको जो है 300 रुपीज़ में 2700 इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के जो एमसीक्यू फॉर्मेट आपको मिलने वाला है। क्वेश्चन नंबर 8, घर कर उन्नार्थक साड़ा किना हेतिक, यानी कि घर का उन्नार्थक शब्द क्या है? ऑप्शन ए कुंभा, ऑप्शन बी घेरिया, ऑप्शन सी घोरनी या ऑप्शन डी कुड़िया। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कुड़िया। क्वेश्चन नंबर 9, अनंत महतो द्वारा सर्जल पथी सपन आपन कबे छापल आहे, यानी कि अनंत महतो द्वारा सृजल किया गया पथी सपन आपन का प्रकाशन जो है कब हुआ? ऑप्शन ए 1982 ईस्वी महान, ऑप्शन बी 1985 ईस्वी महान, ऑप्शन सी 1980 ईस्वी महान या ऑप्शन डी 1990 ईस्वी महान। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 1982 ईस्वी महान। अनंत महतो द्वारा सृजल किया गया पथी सपन आपन का पुस्तक का जो प्रकाशन है वो 1982 ईस्वी में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 10, डमकच गीत माने बेसी भागे किना रसे गीत है, यानी कि डमकच गीत में जो है अधिक मात्रा में कौन से रस का गीत होते हैं? ऑप्शन ए भयानक रस, ऑप्शन बी हास्य रस, ऑप्शन बी करुण रस या ऑप्शन डी वीर रस। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हास्य रस। डमकच गीत में जो है अधिक मात्रा में हास्य रस के गीत पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 11, जागरण कविता के कौन खांदाए राखल जाए पारे, यानी कि जागरण नामक कविता को जो है कौन से खंड में रखा जा सकता है? ऑप्शन ए आर्थिक, ऑप्शन बी सांस्कृतिक, ऑप्शन सी राजनीतिक या ऑप्शन डी आध्यात्मिक। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राजनीतिक। जागरण कविता को जो है राजनीति के खंड में रखा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 12, गोकुल किना लाय कार्तिक बेटी के बिहा करे लाय तैयार नहीं रहे।
गोकुल जो है किस लिए कार्तिक की बेटी के साथ विवाह करने के लिए तैयार नहीं हुआ? ऑप्शन ए कार्तिक के दोसर छुआ देखा गेल आहे। ऑप्शन बी कार्तिक के बेटी झगड़ाली रहे। ऑप्शन सी कार्तिकेय बेटी केरिया रहे या ऑप्शन डी कार्तिकेय बेटी पढ़ल नहीं रहे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कार्तिकेय दसर छवा देखल गेल आहे। क्वेश्चन नंबर 13, लीलू कोसनी लोक कथा महान कने डाहर छाड़ा बांदर हेल रहे? ऑप्शन ए रानी, ऑप्शन बी राजा, ऑप्शन सी लीलू या ऑप्शन डी नौकरानी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लीलू। लीलू कोसनी लोक कथा में जो है डाहर छाड़ा बांदर जो है लीलू हो गया। क्वेश्चन नंबर 14, जहाँ जन तहाँ धन मोकरी कहनी महान ई कथाटा कने कहल आहे? ऑप्शन ए खुदियाय, ऑप्शन बी करमू, ऑप्शन सी लखियाय या ऑप्शन डी मेरखुई। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए खुदियाय। तो ये वाक्य जो है खुदियाय ने कहा। क्वेश्चन नंबर 15, एकटा गाछे दुईटी चेरे कविताटा महान गाछ केकर प्रतीक आहे? एकटा गाछे दुईटी चेरे नामक कविता में जो है गाछ किसका प्रतीक है? ऑप्शन ए आत्मा कर, ऑप्शन बी परमात्मा कर, ऑप्शन सी गात कर या ऑप्शन डी भगवान कर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गात कर। एकटा गाछे दुईटी चेरे कविता में जो है गाछ गात यानी कि शरीर का प्रतीक है। ये लेक्चर जो है मैंने बहुत ही डिटेल्स में पढ़ाया है, आप ये लेक्चर देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 16, डॉक्टर नंदकिशोर सिंह कबे कुरमाली महाने पीएचडी करल रहत? यानी कि डॉक्टर नंदकिशोर सिंह जी ने जो है कब जो है कुरमाली में पीएचडी किए? ऑप्शन ए 1962, ऑप्शन बी 1972, ऑप्शन सी 1982 या ऑप्शन डी 1975। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 1962। डॉक्टर नंदकिशोर सिंह जी ने जो है 1962 ईस्वी में कुरमाली में जो है पीएचडी किए। क्वेश्चन नंबर 17, सयने सपने देखी पलके ना पोरे आँखी ई शिष्ट गीतटा कौन रसे गीत है? यानी कि सयने सपने देखी पलके ना पोरे आँखी ये शिष्ट गीत जो है कौन से रस का गीत है? ऑप्शन ए करुण रस, ऑप्शन बी हास्य रस, ऑप्शन सी वीर रस या ऑप्शन डी भयानक रस। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए करुण रस। तो सहने सपने देखी पलके न परे आखी ये शिष्ट गीत जो है करुण रस का गीत है। क्वेश्चन नंबर 18, काके बोनेक राजा बनावेक पाखिक मत हेलेन? यानी कि किसको जो है जंगल का राजा बनाने के लिए सभी पक्षियों का मन हुआ? ऑप्शन ए पेचा के, ऑप्शन बी मैना के, ऑप्शन सी मोर के या ऑप्शन डी बाघ के। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पेचा के।
पेचा को जंगल का राजा बनाने के लिए सभी पक्षियों का मत हुआ, लेकिन जो है बाद में टसर को जंगल का राजा बनाया गया। क्वेश्चन नंबर 19, बिडुल केकर प्रतीक आहे? यानी कि बिडुल जो है किसका प्रतीक है? ऑप्शन ए धुरापात, ऑप्शन बी धुंधपात, ऑप्शन सी आग या ऑप्शन डी क्रांति। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी क्रांति। बिडुल जो है क्रांति का प्रतीक है। क्वेश्चन नंबर 20, किशन महंताय अपन नाम बदलाई के किना नाम राखल रहे? यानी कि किशन महंता जो है अपना नाम बदलकर क्या नाम रखा? Option A Suchand, option B Charan, option C Gokul Prasad या ऑप्शन डी निशाकर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गोकुल प्रसाद। किशन महंता जो है अपना नाम बदलकर गोकुल प्रसाद रखा था। तो दोस्तों ये था kurmali practice set part 2। तो इसी प्रकार के कुरमाली क्वेश्चन का कलेक्शन जो है टेस्ट सीरीज में किया गया है। टेस्ट सीरीज रिलेटेड जो भी लेक्चर है इसका फुल डिटेल्स जो है यूट्यूब में अपलोड कर दिया गया है, आप वहां से टेस्ट सीरीज का डिटेल्स देख सकते हैं। अगर आपको टेस्ट सीरीज में एनरोल होना है तो डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पर आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसमें जो है टेस्ट सीरीज की प्राइस ओनली 300 रुपीज़ रखा गया है और इसमें जो है आपको 2700 MCQ के क्वेश्चन जो है आपको MCQ के फॉर्मेट में प्रोवाइड किए जाएंगे। तो दोस्तों आज का लेक्चर आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो आज का लेक्चर हम लोग यहीं पे एंड करेंगे, मिलते हैं अगले लेक्चर में। आज का लेक्चर देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।